मुर्ध्य याने मौत जब आप पूजा करते हो तो ये कहते हो कि प्रभू आपके चरण में आने वाले को ना तो वापत जन्म लेना पड़ता है ना भुड़ापे में बिमारी भोगनी पड़ती है नो मुर्ध्य रूपी काल के वश में कभी जाना नहीं पड़ता आपके चरण में आने वाले के जन्ममरण के चक्र समाप्त हो जाते हैं और वो मोक्षगामी बन जाता है इसलिए आपके पूजा की जाती है कोई देवता शक्ती दे रहे हैं कोई देवता सिद्धी दे रहे हैं आप तो हमारे जन्म मरण के चक्र को समाप्त कर रहे हैं प्रभू आपको हमारे नमस्काव किसको कहते हैं ऐसे जरासंद के पास एक जराविद्या थी जरा याने क्या अभी मैंने बताया बेनो जरा याने क्या बोलो बुड़ापा तो जराविद्या याने क्या वो असुर जरासंद नाम का राक्षस जब भी अपने पास मंत्र विद्या थी उसको फुंके तो सामने जितने सेना के वीर हैं सबी निर्बल हो जाएं बुडों की तरह शक्ति हीन हो जाएं धिले पड़ जाएं वो और निच्छे गिर जाएं अभी कोई सेना सामने आती हो उसके सामने ये मंत्र बोल दिया जाएं वो सब अशक्त हो जाएं निशक्त हो जाएं बलहीन हो जाएं तो क्या वो जीत पाएंगे तो अब कृष्ण जब भी युद्ध करने जाते हैं तो युद्ध करने जाते ही जैसे मंत्र फूका जाता है उसी समय सामने के वीर ढिले पड़ जाएं ऐसे क्रिष्ण अठारा बार युद्ध करते हैं जरासंद से कितने बार और अठारा बार हार खाना पड़ता है हर बार जाएं वो तुरंत जरा विद्या का स्मरन करें जरासंद और उसी समय क्रिष्ण के सेना के जितने वीर हैं सब दिले पड़ जाएं बोर बापस पराजित होके गर पहुँचाएं हर बार हारे हारे तो अब क्रिष्ण को आवे के मैं इतनी बार हार गया हम हारे हारे अचानक याद आता है कि गिर्नार में विराजे हुए रैवता अचल परवतनायक श्री नेमिनात का सहारा लूंगा चरन लूंगा तब निश्चित विजय होगा अठारा बार हारा लेकिन मुझे अभी तक प्रभू की स्मृति नहीं हुई स्मरण नहीं आया मैंने बड़ी गल हारे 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 तुम्हारे केसा हारे हम हारे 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 तुम्हारे केसा हारे हारे केसा हारे आजा तेरा दात भुकारे आजा, हारे के सहारे आजा, तेरा दास भुखारे आजा ने मिनात दादा चरणों में मिलाया, इस कृष्ण को तू तार जा हारे के सहारे आजा, हम हारे हारे हारे, तुम हारे के सहारे टूपारे के सहारे आजा, हम हारे आजा के सहारे COÇ बाकで सहारे के सहारे हार एंदा रिंगा सुरण